नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से अपनी बागवानी कर रहे होंगे।
और दोस्तों आज हम आए हैं मयूर विहार फेस वन के सामने, जो बिल्कुल अमन आरफी नर्सरी के सामने ये नर्सरी पड़ती है। जय माता दी नर्सरी इसका नाम पहले था, लेकिन अब इसका जो नाम है वो बदल के RADHA KRISHNA NURSERY हो गया है। इसमें सीजनल प्लांट भी काफ़ी अच्छे हैं, रोजेज़ की जो वैरायटीज़ हैं वो बहुत अच्छी हैं और इन जो इंडोर प्लांट हैं वो भी इनके पास बहुत ज़्यादा अच्छा एंड हेल्दी कलेक्शन अवेलेबल है। तो दोस्तों इसी नर्सरी को कवर करने के लिए आज हम यहाँ पर आए हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छा कलेक्शन इनके पास आया हुआ था और डिमांड भी इंडोर प्लांट की ही बहुत ज़्यादा हो रही थी, क्योंकि कंटिन्यू हम जो थे वो सीजनल प्लांट की वीडियो आपके साथ शेयर कर रहे थे। और अभी जो सीजनल प्लांट का सीज़न है वो भी अब लगभग ख़त्म ही है, होने को है, और जो समर प्लांट हैं वो अब स्टार्ट हो जाएंगे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज की ये वीडियो हमने कवर की। तो दोस्तों चलते हैं फिर अपनी वीडियो की तरफ। और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे आप, ये रोज़ की वैरायटी रखी हुई है। यहाँ पर जो ख़ास वैरायटीज़ हैं वो देखिए, ये इस टाइप की मिनिएचर वैरायटीज़ में है। देखिए कितना खूबसूरत ये मिनिएचर वैरायटीज़ इनके पास अवेलेबल हैं। बहुत प्यारे प्यारे से फ्लावर हैं ये देखिए। और ये सभी जो कलकत्ता की वैरायटीज़ हैं यहाँ पर। तो इस टाइप का अगर आप ये देखिए पाँच इंची थैली में लेते हैं तो ये सौ रुपये में आपको मिल जाएगा। और बड़ी थैली में अगर आप लेते हैं आठ इंची थैली में, तो वो आपको एक सौ साठ रुपये की रेंज में यहाँ से मिल जाते हैं, क्योंकि कलकत्ता की जो सोयल होती है और रोज़ेज़ की क्वालिटी होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और हमेशा वो जो रोज़ेज़ हैं वो मरते नहीं हैं और बहुत अच्छे से ग्रोथ लेकर आते हैं। तो ये भी आप यहाँ से ले सकते हैं। सभी जो है ये फ्रेश अराइवल जो यहाँ पर अभी आया हुआ है। और दोस्तों अरेलिया में काफ़ी सारी वैरायटीज़ आती हैं। देखिए एक ये बुश वैरायटी है, बहुत सुंदर वैरायटी ये लगती है। इसको आप इंडोर भी रख रख सकते हैं। सेमी शेड का ही ये प्लांट है और काफ़ी खूबसूरत लगता है एक छोटे से बोनसाई की तरह से। ये जो प्लांट है ये आप यहाँ से डेढ़ सौ रुपये की रेंज में ले सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे ये सिपोटिया पाम है, ये दस इंची थैली में लगे हुए प्लांट हैं। देखिए एक थैली के अंदर काफ़ी सारे प्लांट यहाँ पर आपको लगे हुए दिखाई देंगे। ये फुली जो होता है ये इंडोर प्लांट होता है। जैसे कि हमारी वीडियोस में दोस्त डिमांड कर रहे थे कि इंडोर प्लांट्स हम कवर करें, तो ये दो सौ रुपये की रेंज में दोस्तों बहुत ज़्यादा हेल्दी प्लांट आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। इसके अलावा देखिए हमेशा जो एवरग्रीन प्लांट होता है और जिसको हम कह सकते हैं कि एयर प्यूरीफायर प्लांट भी सबसे अच्छा जो माना जाता है।
और
ये देखिए ये एरेका पाम है। एरेका पाम में काफ़ी सारे प्लांट एक पोट के अंदर लगे हुए हैं। ये देखिए, ये पाँच से छः प्लांट एक पोट के अंदर लगे हुए हैं, ये थैली के अंदर। ये दोस्तों आप यहाँ से दो सौ रुपये में ले सकते हैं। इसमें एक छोटी थैली में लगे हुए प्लांट भी हैं, अगर आप कम रेंज में लेना चाहते हैं। इस टाइप के जो प्लांट होते हैं जो कम रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। ये आठ इंची थैली में है, लेकिन इनमें भी चार से पाँच प्लांट हैं। वो हाइट कम है और ये भी चार से पाँच प्लांट है जो आप यहाँ से ले सकते हैं। ये प्लांट आपको एक सौ दस रुपये की रेंज में मिल जाएगा। अगर इससे भी छोटा देखिए, ये बहुत ही सुंदर सा लगता है, टेबल पाम इसको बोलते हैं। इस टाइप के छोटे-छोटे आप सेरेमिक पॉट में इनको लगाते हैं तो ये पचास रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ये देखिए, ये फर्न की वैरायटी रखी हुई है, फॉक्सटेल फर्न है ये। ये आप यहाँ से अस्सी रुपये में ले, ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए एक ये क्रोटन की वैरायटी है। क्रोटन में ये गोल्डन डस्ट वैरायटी है जिसमें नैरो लीव्स हैं और एक ये ब्रॉड लीव्स का प्लांट आपको मिलेगा। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पर ये बरगंडी जो लीव्स होती हैं, एक ये वैरायटी है, एक इसमें ये जो ग्रीन वैरायटी होती है ये। तो यहाँ पर काफ़ी सारी वैरायटीज़ देखने को मिलेंगी। तो ये आप सारी जो हैं ये साठ रुपये की रेंज में ले सकते हैं। अगर आप यहाँ से बेंगलोरी क्रोटन लेते हैं जो कि आप सामने देख सकते हैं, क्योंकि देखिए बेंगलोरी क्रोटन में कई सारे जो कलर होते हैं वो आते हैं और उसका जो लुक होता है वो बहुत खूबसूरत लगता है। तो ये एक बेस्ट और बहुत मोस्ट डिमांडेड, डिमांडिंग प्लांट होता है, तो इसकी वजह से इसका रेट थोड़ा आपको हाई मिल सकता है। तो ये आप यहाँ से सौ रुपये की रेंज में ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे आप ये ड्रेसिना की वैरायटी है। ड्रेसिना भी एक बहुत खूबसूरत इंडोर प्लांट होता है। आ, ये भी कम शेड में आ, जो है सेमी शेड में बहुत सुंदर से चल जाता है। इंडोर भी आप इसको रख सकते हैं। ये साठ रुपये की रेंज में है। देखिए इस टाइप से ये थैली में लगे हुए प्लांट है। एक जो वैरायटी है वो ये है, इसमें देखिए ये ग्रीन वैरायटी होती है, ये बहुत खूबसूरत ये वैरायटी लगती है। ये भी आप साठ रुपये में ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ ये दो वैरायटी जो हैं ये बहुत ही रेयर हैं। देखिए कितनी खूबसूरत वैरायटीज़ हैं। इनके ऊपर आप देखिए कि सनलाइट पड़ती हुई कितनी ज़्यादा इनकी पत्तियों के ऊपर चमक है और डिज़ाइन है। तो ये थोड़ा सा कॉस्टली है, ये आप अस्सी रुपये की रेंज में ले सकते हैं। दोस्तों ये पाइन के प्लांट हैं जो सौ रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। देखिए ये भी ड्वार्फ वैरायटी का प्लांट है और देखिए कितना खूबसूरत सा है। तो ये भी आप इस टाइप की थैलियों में लगे हुए प्लांट हैं जो सौ रुपये की रेंज में आप ले सकते हैं। यहाँ फोनिक्स पाम के प्लांट हैं जो आप साठ रुपये की रेंज में ले सकते हैं। ये भी बहुत सुंदर सा प्लांट लगता है दोस्तों। और इसके अलावा देखिए यहाँ पर फिलोडेंड्रोन की ये वैरायटी रखी हुई है जो आपने देखा होगा, ये काफ़ी बड़े-बड़े पेड़ों के ऊपर चढ़ी रहती है। तो इस टाइप की ये जो वैरायटी है ये अस्सी रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं।
दोस्तों यहाँ देखेंगे आप, ये टेबल कामनी का प्लांट है। देखिए कितना सुंदर एक छोटा सा जो ट्री की तरह इसका लुक है, बहुत सुंदर लुक दिखाई देता है इसका। और प्लांट भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ये इसका ग्रोथ का टाइम भी है। इसको आप इंडोर भी रख सकते हैं दोस्तों। ये सौ रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। ये देखिए, ये क्रिसमस ट्री जिसको एरोकेरिया बोलते हैं, ये भी आप डेढ़ सौ रुपये की रेंज में यहाँ से ले सकते हैं। ये भी एक इंडोर प्लांट होता है, बालकनी के लिए बहुत खूबसूरत ये प्लांट लगता है। इसके अलावा ड्रेसिना की एक वैरायटी देखेंगे, सॉन्ग ऑफ इंडिया जिसको बोलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे, ये देखिए लीव्स जो हैं इसकी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। ये ऑफ वाइट और ग्रीन का जो कंट्रास्ट होता है, ये आप यहाँ से साठ रुपये की रेंज में ले सकते हैं। इसके अलावा देखें यहाँ पर स्नो वाइट ये एग्लोनीमा की वैरायटी रखी हुई है, काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये भी एक इंडोर प्लांट है जो आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, बालकनी में काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये भी आप सौ रुपये की रेंज में यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ देखेंगे ये शफलेरा की वैरायटी रखी हुई है। शफलेरा की बहुत खूबसूरत वैरायटी होती है और इसका बोनसाई भी दोस्तों बहुत खूबसूरत लगता है शफलेरा का। ये जो वैरायटी होती है, ये इस टाइप की जो वैरायटी होती है, छोटी पत्तियों वाला जो होता है, ये एक ही ब्रॉड पत्तियों वाला होता है। तो ये छोटी पत्तियों वाला बहुत खूबसूरत लगता है और इसका बोनसाई भी बहुत प्यारा लगता है। तो ये आप यहाँ से अस्सी रुपये की रेंज में ले सकते हैं। यहाँ पर ये डेफिनबेकिया की वैरायटी आपको देखने को मिलेगी जो सौ रुपये की रेंज में है यहाँ। इसके अलावा ये देखिए, ये फिलोडेंड्रॉन की सीलम वैरायटी है और बहुत खूबसूरत देखिए ये प्लांट होता है। मैंने भी ये लिया हुआ है और बहुत प्यारा सा ये प्लांट लगता है। इसकी लीव्स दोस्तों बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती हैं। ये भी सभी इंडोर प्लांट आप रख सकते हैं, सेमी शेड के ये सभी प्लांट हैं। ये आप साठ रुपए की रेंज में ले सकते हैं। इसके अलावा ये जो प्लांट है, ये देखिए, ये कैलेथिया की वैरायटी है जिसको टेरास्टार बोलते हैं ये, क्योंकि इसमें कई सारे तीन कलर जो है शेड होते हैं। तो ये आप यहाँ से सौ रुपये की रेंज में ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ये देखेंगे आप, ये डेफिनबेकिया की एक कॉमन वैरायटी है जो आपने कॉमनली देखी है सभी जगह पर। ये काफ़ी बड़ा प्लांट है, लेकिन ये दो फीट के करीब प्लांट है, काफ़ी बड़ा, क्योंकि इसके स्टेम से ही आप देखेंगे तो यहाँ देखिए कितना बड़ा इसका स्टेम है। तो ये दो सौ रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ये जो है ये गुड़हल है, काफ़ी मैच्योर प्लांट है। इसमें आने वाले टाइम में अभी काफ़ी भर भर के फ्लावरिंग होगी, क्योंकि अभी जो है इनका सीज़न अब शुरू हो जाएगा अच्छे से। तो ये सोइल जो है दोस्तों इसकी बहुत ही लोकल सोइल में बिल्कुल अच्छे से ये लगे हुए बड़े प्लांट हैं जो आप सौ रुपये की रेंज में यहाँ से ले सकते हैं। ये बेंगलोरी जो है गुड़हल है, इसमें काफ़ी बड़े साइज़ में फ्लावरिंग होती है। इसके अलावा आप देखेंगे सामने ये मोर पंखी के प्लांट रखे हुए हैं और मोर पंखी को दोस्तों विद्या प्लांट बोलते हैं, काफ़ी लकी प्लांट ये माना जाता है। ये अस्सी रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। और देखिए काफ़ी डिमांड में था कि मिनिएचर जो हिबिस्कस होता है वो कहाँ से मिल सकता है, तो यहाँ आपको मिनिएचर हिबिस्कस देखने को मिलेगा और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी प्लांट है जो कि साठ रुपये की रेंज में आप यहाँ से इसको ले सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पे ये देखिए, ये इलायची के प्लांट हैं जो आपको यहाँ से अस्सी रुपये की रेंज में ले सकते हैं। और यहाँ पर ये देखेंगे आप, ये तेज पत्ते का प्लांट है, ये भी और बहुत हेल्दी से प्लांट हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर इन्होंने पानी दे दिया था प्लांट में, तो अभी थोड़ा अंदर जाके दिखा पाना थोड़ा मुश्किल है। तो ये भी आप अस्सी रुपये की रेंज में ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे सोन चंपा के प्लांट रखे हुए हैं जो काफ़ी हेल्दी से दिख रहे हैं। देखिए इस टाइप से ये प्लांट हैं। ये देखिए यहाँ आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा और ये ग्राफ्टेड प्लांट है बिल्कुल। यहाँ से ये ग्राफ्ट एरिया आप देख सकते हैं और कितनी सारी इनमें ब्रांचेज आई हुई हैं। ये डेढ़ सौ रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। और ये आने वाले टाइम में अभी garmiyon में बहुत अच्छी सी जो सबसे ज़्यादा खुशबू देने वाला प्लांट होता है और गर्मी में अच्छे से फ्लावरिंग करता है ये। ये जो प्लांट है ये है गंधराज का प्लांट। और ये दोस्तों आप गंधराज का प्लांट यहाँ से अस्सी रुपये में ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर रबर प्लांट की वैरायटी है, ब्लैक जिसको बोलते हैं, बरगंडी इसका कलर आता है। ये एक सौ साठ रुपये की रेंज में आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए कुछ गुड़हल की वेराइटीज़ हैं जो कि पॉली बैग में लगे हुए हैं, इनमें फ्लावरिंग सभी में हो रही है। और दोस्तों एक कलकत्ता का माल है और बिल्कुल बढ़िया सी सोयल में, लोकल सोयल में लगे हुए ये प्लांट है। और दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये बेगम बहार का है, ये भी हमेशा फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है। लेकिन इस टाइम इसकी जो फ्लावरिंग होती है delhi के क्लाइमेट के अकॉर्डिंग एक मॉडरेट टेम्परेचर इसको चाहिए होता है, तो इस टाइम ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ये बेगम बहार में पर्पल कलर की फ्लावरिंग होती है देखिए, और सौ रुपये का बहुत ही बिल्कुल अच्छी सी राइस हस के साथ बहुत अच्छी सोयल में लगा हुआ ये प्लांट है, तो ये आप यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे ये दालचीनी का प्लांट है, देखिए इसमें फ्लावरिंग भी हो रही है दालचीनी में। ये आप यहाँ से डेढ़ सौ रुपये की रेंज में दोस्तों ले सकते हैं। और दोस्तों ये जूनिफर का प्लांट है, ये भी आप इंडोर लगा सकते हैं। ये रेड सोयल में, पुणे की सोयल में लगा हुआ प्लांट है दोस्तों, दो सौ रुपये की रेंज में आप इसको यहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों आज मैंने आपको RADHA KRISHNA NURSERY में मिलने वाले जो इंडोर प्लांट थे, क्योंकि देखिए यहाँ मैंने सीजनल प्लांट कवर नहीं किए हैं, सिर्फ इंडोर प्लांट कवर किए हैं और जो कि काफ़ी हेल्दी प्लांट है। इसके अलावा आप यहाँ से सीजनल प्लांट भी दोस्तों ले सकते हैं। ये शिमला मिर्च के, मिर्ची के प्लांट यहाँ पर रखे हुए हैं जो आप यहाँ से ले सकते हैं। और बाकी जो मैंने, क्योंकि डिमांड जो आ रही थी वो ज़्यादातर जो इंडोर प्लांट्स की ही आ रही थी, तो वही इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। इसके अलावा यहाँ पर फ्रूटिंग प्लांट भी आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो I hope कि मैंने आपको दोस्तों प्लांट दिखा ही दिए हैं, उनकी हेल्थ मैंने दिखाई ही दी है। अगर आपको यहाँ सही लगता है तो आप नियर बाय अगर रहते हैं तो आप यहाँ से आकर ये प्लांट ले सकते हैं। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए उपयोगी साबित हुई होगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो दोस्तों तो उसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।